समस्ति पुर्जले की अंतरगत पूसा प्रखन के हरपुर महमदा पंचायत के वाड ग्यारे में लगभग दो महीने से अधिक से नल जली योजना का पानी नहीं मिलने पर वाड बारे में बीते लंबे वर्षों से रास्ते की समस्याओ को लेकर महिला ग्रामिडों में आकरोश व्याप्त है इसको लेकर ग्रामिडों ने भागपा माले की बेनर तले एक सप्ता के बाद सड़क पर आंदोलन करने की घोशना की बैठक की अद्धिक्षता वाड ग्यारे सदस्य प्रतिनिदी मित भुवन पास्वान व संचालन भागपा माले नेता राजकुमान ने किया बैठक में पूर्व जिला परिशद प्रत्यासी से भागपा माले जिला कमेटी सदस्य रोशन कुमार यादव उपस्तित थे बैठक में ग्रामिडों ने कहा कि वाड ग्यारे में नल जल योजना का पानी दो महीना बीत जाने के बाद भी शुद्ध पानी पीने को नहीं मिलने के कारड वाड वारे आजादी के 75 साल बीत जाने के बाद भी पक्की सड़क नहीं है इसको लेकर ग्रामिडों में आक्रोश है बैठक में सम्मोधित करते हुए पूर्व जिला परिशद प्रत्यासी सेभखपा माले जिला कमेटी सदस्य रोशन कुमार यादम ने कहा वाड ग्यारे में ग्रामिडों को नल जल का पानी नहीं मिलने से दूसरे वाड से पानी लाने अधिकारियों को कई बार अवगत कराने के बाद भी नतीजा शूर्न्य रहा है एक सप्ता के अंदर जनता की समस्या का समाधहन नहीं हुआ तो भागपा माले के बैनर तले ग्रामिड चरण बद आंदोलन करेंगे बैठक में राजकुमार अनीता देवी सुनीता देवी सदरपन्यूज के लिए समस्ति पूर बेहार से प्रयांशु कुमार की रिपोर्ट चाहिए आज हम लोग यह बैठक की है बैठक करने के बाद यहां के जो पर्खन पर साइसन को लोग लिखी देंगे यह जो मांग है उस पर तुलंत करवाई करे और यह नलजल को शुरू किया जा जो रोस्ता कर समस्या उस पर भी काम हो जो जिससे यहां के लोग को आने जान पानी कितना दिन से आप लोग को नहीं में देखने को मिल ला है और उसी बीच यह महिला आपनी बात को रखें जे क्या समस्य आभी यहां है पानी कितना दिन से आप लोग को नहीं में दो महिना से तो आप लोग यहां के जन परतिनी दिये उन लोग से गया है कहने यह बात बोले उन लोग को भी पता है लेकिन मोटर चालू नहीं करते हैं बोलते हैं मोटर जल गया है यह नहीं करते हैं दो मैंना से पानी भी नहीं दे रहा है उधर पानी चला रहा है इधर पानी नहीं चलाते हैं बोलते हैं कि मोटर जल गया अच्छा इधर घना बस्ती कितना बाद बड़ दो ताहे